अस्सलाम वालेकुम, आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैंने एक केक बनाया, ये देखिए बहुत खूबसूरत है। चलिए आप लोगों को इसे बनाना दिखा देते हैं। इसे बनाने से पहले आप लोग प्लीज़ मेरी मुझे सपोर्ट करें, मेरी चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर लें, नहीं तो आप लोग बाद में भूल जाएंगे। तो चलिए बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन ले लिए हैं। सारे चीज़ जो है मैंने मेज़रमेंट आपको डालते जाऊँगी, बताते जाऊँगी। यहाँ मैंने एक अंडा ले लिया है, तो मैं एक अंडा फोड़ लेती हूँ इसमें बर्तन में। आप अगर प्रीमिक्स के बना रहे हैं तब तो और अच्छा है, मेरे पास नहीं था, मैं इसी से बनाती हूँ मैदा से। तो चलिए इसे बनाने के लिए मैंने अंडा तो फोड़ लिया। यहाँ पे मैंने ले ली है तेल लगभग पचास ग्राम जितना, और मैंने चीनी ले ली है लगभग डेढ़ सौ ग्राम। तो चीनी को मैंने मिक्सर में पीस के पाउडर बना लिए हैं। अब अंडा, तेल और चीनी को हम अच्छा से फेंट लेंगे। दो मिनट फेंटने के बाद जो है दूध थोड़ा सा मैंने डाल दिए है, पचास ग्राम जितना होगा ये। तो सारे चीज़ें मैंने एक ही कटोरा से लिए। देखिए ये जो मैदा मैंने डाला इसी कटोरा से मैंने एक कटोरा चीनी, डेढ़ कटोरा मैदा, आधा कटोरा तेल ले लिए हैं। तो अब इन्हें हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं, मिक्स करेंगे। हैंड विस्क से मैंने मिक्स कर लिया, आप चाहे तो चम्मच से भी कर सकते हैं। थोड़ा सा मैदा मैंने यहाँ पे दो टेबल चम्मच जितना और डाले हैं, क्योंकि मुझे थोड़ा सा ये पतला लग रहा था। वनीला एसेंस मैंने एक चाय चम्मच डाल दिए हैं, मैंने अंदाजे डाल दिए, आप लोग चम्मच से नाप के डालिएगा। एक चाय चम्मच भर के बेकिंग पाउडर, थोड़ा सा मैंने बेकिंग सोडा डाल दिए है, लगभग तीन चिमटी जितना होगा, हाथ से चिमटी करके उठाना है। अब इन्हें मिक्स कर लेते हैं। एक ही डायरेक्शन में आपको मिक्स करना है, जब भी आप बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर मिलाते हैं तब। अब इस फ्राई पैन में मैं बनाएंगे तो क्योंकि इस मुझे ना इस थोड़ा सा इसका चौड़ाई ज़्यादा चाहिए तो मैंने ये फ्राई पैन ले लिए है। मेरे पास है बर्तन केक बनाने वाला, लेकिन मैं सोची हूँ इससे थोड़ा सा फैल जाएगा केक, मुझे ऐसा चाहिए। सारा बटर इसमें डाल दिए, थोड़ा सा टैप टैप कर लिए हैं। अब यहाँ पे मैंने तावे पे रख दी है नमक। नमक गर्म होने के बाद ये फ्राई पैन रख दिए है। फ्राई पैन के ऊपर मैंने ढक्कन लगा के एक और ढक्कन लग रख दिए ताकि ये थोड़ा सा जो है भाप इसका बाहर नहीं आए। अब केक हमारा हो रहा है, हम यहाँ पे जो है क्रीम है इसे व्हिप कर लेते हैं। केक को मैं लगभग चालीस मिनट तक पकाऊंगी, तो तब तक यहाँ मैंने क्रीम क्रीम सब तैयार कर लेते हैं। तो ये व्हिप क्रीम है, तो मैंने लगभग ये दो सौ ग्राम जितना ले लिए हैं। ये देखिए एक इलेक्ट्रिक बीटर से हमें इसे फेंटना है। ये क्रीम आप हाथ से नहीं बना सकते, आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर हो तो ही ये क्रीम आप बना सकते हैं। देखिए अब यहाँ पे जो है लगभग तीस से पैंतीस मिनट बाद मैंने ये चेक करने आया, ये थोड़ा सा छुरा में लग रहा था तो मैंने पाँच मिनट और इसको ढक्कन लगा दिया। पाँच मिनट बाद केक मेरा हो गया है तैयार। केक को मैंने अच्छा सा ठंडा कर लिए है, लगभग आधा घंटा बाद मैं केक के पास आई हूँ। अब इसके किनारा को हम इसे निकाल लेते हैं, क्योंकि मेरा बर्तन फैला हुआ था इसीलिए इसका किनारा जो है पतला हो गया, और मैं मोल्ड में बनाती हूँ तो मोल्ड में इस तरह से पतला नहीं होता है। तो अब इसका जो है हम स्लाइसेस निकाल लेते हैं। मैं इसका दो स्लाइस बनाऊंगी। ये देखिए कितना सॉफ्ट और सुंदर ये हुआ है, अंदर एक भी जो है आपका गैप नहीं है।
तो यहाँ पे मैंने एक बेस ले ली है केक का, उसके ऊपर थोड़ा सा क्रीम पहले से लगा देते हैं, नहीं तो ये केक रखेंगे तो ये हिले लग, हिलने लग जाएगा। तो बराबर सेंटर में मैंने रख दिए हैं। यहाँ पे है शुगर सिरप, जिस मिक्सर में मैंने चीनी पीसा था उसी मिक्सर में बहुत ज़्यादा पाउडर लगा हुआ था तो मैंने उसी में थोड़ा सा पानी मिला के डाल लिए है। तो केक इससे सॉफ्ट होता है, मॉइस्चर रहता है अंदर, इसलिए थोड़ा सा शुगर सिरप हम ऊपर से डाल दिए हैं। अब क्रीम में से लेके आपको इसकी अंदर एक लेयर लगाना है। आप चाहे तो इसके अंदर कोई भी जिस फ्लेवर का आप बनाते हैं, चॉकलेट, चॉको चिप्स कुछ भी डाल सकते हैं। तो मैंने ये वनीला बना रहे हैं तो मैंने कुछ खास डाले नहीं है। और खैर क्रीम मैंने अच्छा से इसका क्रम कोटिंग कर लेना है हमें। अब देखिए मैं किस तरह से कर रही हूँ। मैं भी बहुत ज़्यादा बनाती नहीं हूँ, लेकिन फिर भी कोशिश करती हूँ कि अच्छा देख देखने के लिए बिल्कुल टाइम हाथ में लेके आपको आराम आराम से बनाना है। इसका क्रम कोटिंग हो गया है। क्रम कोटिंग के मतलब इसको बस हमने केक से थोड़ा सा ठीक ठाक कर लिए हैं। दस मिनट मैंने फ्रिज में रख दिया था क्रम कोटिंग करने के बाद। अब इसके ऊपर फाइनल जो केक की लेयर है वो डालेंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें एक रोज़ वाला नोज़ल डाल दिए है। आप खाली पाइपिंग बैग में भी रख सकते हैं क्रीम को। मुझे इसी रोज़ से काम था तो मैंने सोचा इसी में डाल लेते हैं। बार बार नोज़ल लगाने में फिर दिक्कत होता है पाइपिंग बैग के अंदर। तो क्रीम को उसी में भर के मैंने अच्छा से चार बार से लगा लिए। अब आपको बहुत अच्छा सा इसके ऊपर आपको पूरा बराबर खींचने लेना है पैचोलर को, ताकि अच्छा से इसके ऊपर से केक बिल्कुल स्मूथ हो सके। तो बहुत ज़्यादा स्मूथ मैंने इसमें नहीं किया क्योंकि मुझे इससे ब्रश से एक इस तरह का लाइन बना देना है। तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा टच अच्छा नहीं भी हो तो भी चलेगा, क्योंकि आपको इसके ऊपर तो मारना ही ब्रश। तो यहाँ पे मैंने ले लिया न्यूट्रल जेल। ये जो मेरा न्यूट्रल जेल है मैंने इस पर इसको इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि इसके अंदर जो है मेरा ये कलर पहले से बना हुआ है, रेड कलर का न्यूट्रल जेल है ये। और एक पाइपिंग बैग में मैंने एक वन एम एम का नोज़ल ले लिए हैं, ये देखिए। इसी तरह से मैं बिल्कुल सादा सा जो इसका जो डिज़ाइन बनता है वही बना रही हूँ। तो मैंने चारों तरफ से थोड़ी थोड़ी दूरी दूरी पे ये बना दिए हैं। तो जो मेरा डिज़ाइन लगभग हो गया है। अब मैं थोड़ा सा एक और सिक्स बी नोज़ल है मेरे पास है एक, उसी पे मैंने थोड़ा सा और क्रीम भर लिए है। और ये देखिए मैंने एक एक बीच बीच में खाली जगह जहाँ जहाँ था वहाँ लगा दिए हैं। अब कुछ स्प्रिंकल है मेरे पास गोल्डन कलर का, मैं एक एक ठो सब फूल के ऊपर बिठा देती हूँ। इस तो लगभग केक जो है मेरा तैयार है। आप लोग बताइएगा नीचे कमेंट करके मैंने कैसा बनाया। ये आर्टिफिशियल फूल है, मैंने अपने बगीचा में से तोड़ के लिया है। ये देखिए मैं थोड़ा सा इसको भी लगा देती हूँ, बहुत सुंदर लग रहा था देखने में। मेरी लड़की ने थोड़ा सा कैंडी भी ऊपर से रख दी है, हरा कलर का जो आपको दिख रहा है। तो कैसा लगा मेरी वीडियो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अस्सलाम वालेकुम।